कैसे हैं आप सब लोग आज मैं आपके सार्ड डर्मा शाइन के थ्री फेस पॉशेस हैं जो डिफरेंट स्किन टाइप्स के हसाब से उसका रिव्यू शेयर करूंगी अपना आपको एक्सपीरियंस किता हूंगी सबसे पहले है यह प्यूर फेस पॉश जो के डर्मा शाइन वा लेकिन प्यूश पाइई करते हैं तो जिसारह से एक झ्ञाख बनती है फेस पॉश की उस तरह से नहीं बनती बलकिर यह आपकी स्किन में एक ब्सॉब होता जाता है और प्रमार तक को आपके पॉश जो है उनको भी काफी हत्तक नीट क्लीन करता है डलननस को रीमूफ करता ह skin जो है उसको healthy रखता है और oil free रखता है no doubt अच्छा मेरी skin थोड़ी dry है लेकिन आज कल के मौसम के असाब से dry skin वालों का भी problem हो जाता है कि काफी जादा वो चिपचिपसी हो रही होती है तो उससाब से face wash dry skin वालों के लिए भी बहुत best है ठीक है अब next बात कर लेते हैं हमारे पास next face wash पो डर्माशाइन वालों का gently exfoliating active white face wash है ये और ये claim करता है कि हमारे dark spot को remove करता है skin को lighten करता है और remove करता है dead skin को layer जो आपकी skin पर होती है और आपकी skin जो impurities हैं उसको remove करता है deep cleansing formula है इसका और अनार की इसके अंदर खुससियात पाहिजाती है अच्छा मैं यहाँ पर ये बताती हैं जो लोगे इन्होंने अपनी सारी जितनी भी face wash के उपर लिखा है all skin type लेकिन साथ में बीच में ये भी बताया गया है कि किसी किसी product पर लिखा है कि ये oily to combination है किसी भी लिखा है ये dry है तो कुछ समझ से बाहर है इनकी ये बात लेकिन जहां तक मैंने इसको use किया है और महसूस किया है इस वाले face wash ने जो कि मैंने आपको पहले आपके साथ share किया है उसने मेरे skin पे जो थोड़े बहुत dullness थी उसको remove करके और मुझे वो सबसे जादा पसंद हाया आप तक कि पूरी जो मैंने यूज किया लेकिन ये वाला face wash है ये आपकी skin को glow देता है लेकिन उस तरीके से dark spots को eliminate नहीं करता next है हमारे पास रर्मा शाहिनवालों का heat treat tree face wash जो कि क्लेम करता है कि ये आपकी skin जो है उस पे से जो आपके रेगुलर अगर आप इसको यूज करते हैं तो acne और pimple को reduce करता है और एक इसकी जो अगर आप consistency की बात करें तो वह भी जेल फॉर्म में है क्री बहुत जाग नहीं बनाता मैं यहाँ पे आपको show कर देती हूँ जैसे के एक जेल फॉर्म में होते हैं उस टाइप के है क्यूंकि ये pimple के लिए है इसके अंदर tea true है तो ये sensitive skin के लिए जो skin पे pimple हो जाते हैं उसके लिए और acne के लिए best है oil free है और आपके pimple को अच्छे से remove कर देता है होने नहीं देता बनने नहीं देता combination skin के लिए भी ये अच्छा माना जाता है अच्छा अगर इसके texture की बात करें जो मैं आपको साथ पहले share किया था अनारवला जो मैं आपको दिखाना भूल गई थी उसका texture भी gel form में ही है लेकिन य ना तो face face पे proper जाग बनते ही जैसे साबुन से बनती होती है उस type की और अच्छे से आपके face को ये wash कर देता है जो ये acne वाला है ये आपके face पे से acne को remove करता है आपकी skin पे अगर acne है acne prone skin है तो ही आप ये वाला treatery face wash जाए है वो use कर सकते हैं otherwise आप इसको अगर आपकी skin oily है ये problem से तो आप इस face wash को जरूर यूज़ करें क्योंकि अगर आपकी face पे कोई acne का issue नहीं है और वैसे ही combination skin is sometimes तो फिर आप इसको मत यूज़ करें क्योंकि मैंने ये देखा है कि फिर ये suitable नहीं है इसी skin के लिए acne prone skin के लिए बहुत best है अच्छे से आपके जो face पे कोई pimple वगर issues के उपर अच्छे है एकॉनमिकल है यनि इनकी price बहुत थोड़ी है आप सरती इनसो साड़े इनसो में each आपको पढ़ेंगे मैंने इसको derma shine की जो website है वहां से directly order किया है इसलिए इसमें बिल्कुल फेक होने का कोई chance नहीं लेकिन मेरा जो सबसे ज़्यादा best जो मुझे पस कर देता है तो बहुत अच्छे तरीके से आपकी स्किन को साफ नीट और क्लीन कर देता है तो जो द्रम्यान वाला है ना अनार वाला जो रिमूव डैट स्किन लेयर जिस पे लिखा वार ये डर्मा शाहन वालों का जो प्रामी डैनेट वाला है वो मुझे इतना पसांद नह चुरू कर देता है ये मुझे इसकी फिलिंग आई है ऐसे तो ड्राय स्किन गर्स के लिए मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगी आपकी बहुत ज़्यादा अगर ड्राय स्किन है तो आप इसको मत यूज करें अच्छा ये ये क्लेम करता है कि ये मेक अप को भी क्लेंस कर दे ठीक है ये था मेरा आज का रिव्यू आपने मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना है कि आपको ये सब कैसा लगा मेरा रिव्यू आपके लिए यूसपुल रहा के नहीं रहा मुझे इंस्टा पे भी आपने फॉलो करना है और शियर करना है मेरी वीडियो को सब्स्राइब कर मेरे चैनल को और भी इस तरह के जो रिविउ है उसके लिए मुझे कॉमेंट कर सकते हैं बता सकते हैं तो मैं आपके साथ और भी जो प्राड़क्ट है फेस से रेलेटेड़ सके रिविउ आपके साद शेयर करती रहूंगी तो मिलती हूं नेक्स वीडियो में तिल थैन अलाहा प्राफेज। प्राफेज।